नमस्कार फ्रेंड्स, मैं puspendra kuntal, MAHARSHI SCIENCE CAMPUS HALENA के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ट्वेल्थ क्लास की चैप्टर नंबर फर्स्ट की Vibidh प्रश्नावली करा रहा हूँ, जिसके पाँच एक से लेके पाँच तक के क्वेश्चंस मैंने पहली इससे पहली वाली वीडियो में करा दिए हैं। आज मैं आपके लिए क्वेश्चन नंबर सिक्स से कराऊंगा। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने लिख रहा है, एक फलन दे रखे हैं दो, जो दोनों फलन जी तथा एफ दोनों फलन आर से आर में परिभाषित हैं और फलन एफ की परिभाषा है f of x equal to two x plus three और फलन जी की परिभाषा है एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो हमसे गोफ ऑफ टू का मान फाइंड करवा रहा है। तो देखिए solution, gof of two, gof of two को सबसे पहले खोलते हैं, संयुक्त फलन की परिभाषा से खोलेंगे जी और बड़े कोष्टक के अंदर एफ ऑफ टू, एक्स की जगह पर टू चल रहा है यहाँ पे, जी अपनी जगह पे। अब देखिए f of x, f of x equal to है मेरे पास two x plus three, f of x equal to. तो यहाँ से अगर मैं एफ ऑफ टू निकालता हूँ तो जहाँ भी आपको एक्स दिख रहा है उसकी जगह पे टू रख दो, प्लस थ्री। तो यहाँ से एफ ऑफ टू का जो मान आएगा वो आएगा सात, क्योंकि दो दूनी चार और तीन सात। अब एफ ऑफ टू की जगह पर मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ सात, एफ ऑफ टू की जगह पर। आगे बढ़ते हैं, g of seven, g of x का मान देख लिए, जी ऑफ एक्स का मान है एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो जी ऑफ सेवन का मान होगा सेवन का स्क्वायर प्लस वन। तो गोफ ऑफ टू, जो गोफ ऑफ टू का जो मान आएगा, गोफ ऑफ टू का मान सात का स्क्वायर होता है उनचास प्लस वन, तो आपका जो फाइनल आंसर होगा gof of two, gof of two का मान आएगा आपका पचास। ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स था। इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए क्वेश्चन नंबर सेवन, देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या दे रखा है हमें। यदि एक समुच्चय दे रखा है क्यू जीरो पर, यदि समुच्चय क्यू जीरो, क्यू जीरो का मतलब क्यू तो होती है परिमेय संख्याओं का समुच्चय और क्यू जीरो होता है जीरो को छोड़कर परिमेय संख्या, जीरो को छोड़ दो वो बाकी सभी परिमेय संख्याओं पर एक संक्रिया, पर एक संक्रिया, संक्रिया है स्टार, संक्रिया की परिभाषा दे रखी है ए स्टार बी बराबर ए बी बट्टे दो और ए और B, A comma B all अवयव A comma B elements for Q zero, मतलब ए और बी के मान जो क्यू जीरो में से उठाए गए हैं। तो इसका हमें फाइंड करने को क्या कह रहा है कि फाइंड करके बताओ स्टार का तत्समक अवयव, तत्समक अवयव, तत्समक अवयव आपको फाइंड करने को कहा गया है। तत्समक अवयव की कंडीशन आपको पता होनी चाहिए, मैं पहले बता चुका हूँ। तत्समक अवयव, तत्समक अवयव कैसे निकालते हैं, देखो ए स्टार ई बराबर ई स्टार ए बराबर ए, तब ई स्टार का तत्समक अवयव कहलाता है। अगर कोई संक्रिया के लिए इस प्रकार की कंडीशन संतुष्ट होती है तो इसमें ई को हम तत्समक अवयव कहेंगे। ए स्टार ई बराबर ई स्टार, इन दोनों में से एक को किसी को भी यूज कर लेना, तो ए स्टार ई बराबर में ए, ए स्टार ई, ये इसका, इस यहाँ से इसका मान कहाँ से रखा जाएगा, जो मुझे प्रश्न में दे रखा था ये वाला। ए स्टार बी बराबर ए बी बट्टे दो, तो ए स्टार ई, ये संक्रिया स्टार कह रही है कि इन जहाँ कोई भी हो, ए जरूरी नहीं ए और बी हो, कुछ भी हो, सी डी हो, तो एक्स वाई हो, कुछ भी हो, उन दोनों का गुणा करके दो का भाग देना है आपको। तो ये होगा ए ई बट्टे दो बराबर ए, ए कट गया, ई बट्टे दो बराबर में एक, तो यहाँ से ई आ गया दो, तो मतलब ये आपका फाइनल आंसर हो गया। तत्समक अवयव निकल के आ गया दो। चलो इसी क्रम को आगे बढ़ाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन हो गया, सॉरी क्वेश्चन नंबर आठ। वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में एक द्विआधारी संक्रिया की परिभाषा है। वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में क्वेश्चन नंबर आठ में हमारे पास ए स्टार बी बराबर one plus A B, A star B बराबर वन प्लस ए बी और ऑल अवयव A comma B elements for real number वास्तविक संख्याओं में से उठाए गए हैं, परिभाषित है, ठीक है। तब संक्रिया है, हमसे पूछ रहा है कि ये वाली जो स्टार संक्रिया है क्रम विनिमय साहचर्य है या नहीं, ये मुझे चेक करके बताइए। मैं पहले भी कई बार बता चुका हूँ, एक बार और समझ लीजिए। क्रम विनिमयता, क्रम विनिमयता की कंडीशन ए स्टार बी बराबर वन प्लस ए बी, ये मैंने कहाँ से लिखा है, प्रश्न में दे रखा है मुझे। अब मैं इनका क्रम परिवर्तित करूंगा, बी स्टार ए बराबर होगा वन प्लस बी ए। फिर मैंने इसको देखा और इसको देखा, दोनों डिजिट इक्वल हैं, तो मैं यहाँ से कह सकता हूँ कि ए स्टार बी बराबर बी स्टार ए, अतः स्टार क्रम विनिमय, अतः स्टार क्रम विनिमय द्विआधारी संक्रिया है। स्टार क्रम विनिमय द्विआधारी संक्रिया है। अब चेक करते हैं साहचर्यता।
साहचर्यता की कंडीशन पता होनी चाहिए आपको। एक बार और बता देता हूँ कि ए स्टार बी बराबर A star B star C और A star B star C. देखना, पहले मैंने कोष्टक लगाया ए और बी पे और यहाँ पे कोष्टक लगाया बी और सी पे। अगर ये कंडीशन बराबर आती है तो मैं कह सकता हूँ कि ये जो स्टार है वो साहचर्य द्विआधारी संक्रिया है। देखिए तो ये होगा A star B star C, पहले कोष्टक लगाया मैंने ए और बी पे, ध्यान से समझना। देखो यहाँ पे संक्रिया ओनली इन दोनों अवयवों में लगेगी। ये देखो स्टार सी तो अपनी जगह पर एज it is है, ए स्टार बी की जगह पर मैं क्या लिख सकता हूँ, संक्रिया की परिभाषा मुझे दे रखी है, ये रही। ए स्टार बी की जगह पर लिख सकता हूँ मैं one plus A B, A star B की जगह पर मैंने लिख दिया वन प्लस ए बी। अब देखो गलती होने के चांसेस कम रहे, इसलिए मैं यहाँ पे करता हूँ माना वन प्लस ए बी बराबर पी, तो मेरा सवाल हो जाएगा पी स्टार सी। फिर देखो स्टार की परिभाषा कह रही है कि एक में, देखो ये रही, एक में इन दोनों का गुणनफल जोड़ना है वन प्लस पी सी, और जब पी का मान पुट करूंगा तो वन प्लस पी का मान है वन प्लस ए बी और गुणा हो रहा है इसमें सी का वन प्लस, जब सी का अंदर गुणा करूंगा तो C plus A B C. ये हमारे साहचर्यता हो गई, साहचर्यता का पहला। दूसरी कंडीशन करते हैं, दूसरी कंडीशन देखिए, A star B star C, अब की बार कोष्टक बी और सी पर लगेगा। संक्रिया की परिभाषा से खोलेंगे, देखो ए स्टार तो एज it is, संक्रिया लगेगी पहले कोष्टक के अंतर्गत, तो कोष्टक के अंतर्गत संक्रिया लगेगी तो वन प्लस बी सी। अगर ए और बी थे तो वन प्लस ए बी, अगर बी और सी है तो वन प्लस बी सी। फिर वही गलती कम रहे इसलिए माना one plus B C equal to Q, तो सवाल हो गया ए स्टार क्यू, दोबारा लगाओ वन प्लस ए क्यू, और जब क्यू की वैल्यू पुट करेंगे तो one plus A into one plus B C, Q की वैल्यू पुट कर दी और ए का अंदर गुणा करेंगे one plus A plus A B C. फिर देखा हमने A star B star C, A और बी पे कोष्टक था is not equal to A star B star C, B और सी पे कोष्टक दोनों बराबर नहीं आए, अतः स्टार साहचर्य द्विआधारी संक्रिया नहीं है। ये आपका क्वेश्चन नंबर आठ था, मतलब साहचर्य द्विआधारी नहीं है, क्रम विनिमय तो है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ के अंतर्गत कह रहा है पूर्णांकों के समुच्चय जेड में, पूर्णांकों के समुच्चय जेड में व्यवकलन एक कैस, व्यवकलन किस प्रकार की संक्रिया है? व्यवकलन किस प्रकार की संक्रिया है, मतलब कि क्रम विनिमय साहचर्य है या नहीं, यही बताना है आपको व्यवकलन के लिए। आपके लिए क्वेश्चन बना देता हूँ। ए स्टार बी व्यवकलन का मतलब होता है माइनस, और ऑल अवयव A comma B elements for Z. A और बी आपके जेड में से लिए गए हैं। जेड क्या है? पूर्णांकों का समुच्चय। जेड है आपका पूर्णांकों का समुच्चय। चलो चेक करते हैं। सबसे पहले वही क्रम विनिमयता, क्रम विनिमयता ए स्टार बी ये लिख दिया मैंने, और फिर मैंने क्रम परिवर्तित किया बी स्टार ए, तो ये हो गया बी माइनस ए। फिर इसको देखा और इसको देखा, A star B is not equal to B star A, कभी भी बराबर नहीं हो सकते। ए माइनस बी बराबर नहीं हो सकता बी माइनस ए के। अतः स्टार क्रम विनिमय द्विआधारी संक्रिया नहीं है। क्रम विनिमय द्विआधारी संक्रिया नहीं है। अब साहचर्यता पे आइए। साहचर्यता की पहली condition A star B star C, A और बी पे कोष्टक पहले लगाइए। जब इसमें संक्रिया लगाई तो इसकी जगह पर ए माइनस बी और स्टार सी तो अपनी जगह पर ही है। माना ए माइनस बी बराबर पी, तो ये हो गया पी स्टार सी, और जब पी की वैल्यू पुट करेंगे, सॉरी पी स्टार सी, और जब इसमें संक्रिया लगाएंगे तो ये होगा पी माइनस सी, और जब पी की वैल्यू पुट करेंगे तो A minus B minus C, ये आ गई A star B star C, A और बी पे कोष्टक। आगे बढ़िए, A star B star C, B और सी पे कोष्टक लगाता हूं मैं ए स्टार, और जब इसकी जगह पर लिखेंगे बी माइनस सी, माना B minus C equal to Q, तो ये हो गया ए स्टार क्यू, और इसकी जगह पर हम लिख सकते हैं ए माइनस क्यू, और क्यू का जब मान पुट करेंगे बी माइनस सी और माइनस का अंदर गुणा करेंगे A minus B plus C, अब देख लीजिए, इसको देखा और इसको देख लो, दोनों बराबर नहीं है। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ A star B star C is not equal to A star B star C. ये था आपका क्वेश्चन नंबर नौ। चलो इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, दस में क्या कह रहा है हमारे पास, पूर्णांकों के समुच्चय जेड में ए स्टार बी बराबर A plus B minus A B और ऑल अवयव A comma B elements for Z. ये हमारे पास संक्रिया दे रखी है। हमसे इस संक्रिया के सापेक्ष प्रतिलोम अवयव आपको ज्ञात करना है। प्रतिलोम अवयव, प्रतिलोम अवयव आपको फाइंड करना है। प्रतिलोम अवयव फाइंड करने के लिए पहले चाहिए हमें तत्समक अवयव। तत्समक अवयव की कंडीशन ए स्टार ई बराबर ई स्टार ए बराबर ए। अगर कोई कोई इस प्रकार संक्रिया इस प्रकार की कंडीशन अप्लाई होती है तो ई को उस संक्रिया का तत्समक अवयव कहते हैं। तो ए स्टार ई बराबर ए लगाओ संक्रिया इसमें यहाँ से, तो ये होगा A plus E minus A E, A plus E minus A E बराबर ए, और ए से ये ए कटेगा, और यहाँ से जब ई में कॉमन निकालूंगा वन माइनस ए बराबर जीरो, तो ई की आएगी जीरो। इस तत्समक अवयव की हेल्प से हम निकालेंगे प्रतिलोम अवयव। और प्रतिलोम अवयव की कंडीशन क्या होती है, ए स्टार बी बराबर बी स्टार ए बराबर ई, तब बी को ए का प्रतिलोम अवयव कहते हैं। बी को ए का प्रतिलोम अवयव।
बी को ए का प्रतिलोम अवयव कहेंगे इस कंडीशन में। निकालिए ए स्टार बी बराबर ई, संक्रिय लगाओ, A plus E minus A B और ई का मान पुट कर दिया जीरो। अब यहाँ से आपको बी का मान निकालना है, ए को मैंने इधर ट्रांसफर कर दिया, बी माइनस ए बी बराबर minus A, B common one minus A minus A, तो बी की वैल्यू आएगी वन माइनस ए। अगर माइनस कॉमन निकाल के काटना चाहो तो काट भी सकते हो, तो ये हो जाएगा बी बराबर A upon A minus one.